बरहन क्षेत्र में किशोरी के अपहरण के मामले में आरोपी की जमानत स्वीकृत हो गई है। मुकदमा दर्ज होने के बाद थाने पहुंची लड़की ने बहला फुसला कर ले जाने से इनकार कर मथुरा मंदिर में रहने की बात कही। जिला जज ने पीड़िता के बयान के विरोधाभास पर रिहाई के आदेश दिए हैं।
थाना बरहन क्षेत्र से किशोरी को बहला फुसला कर ले जाने के आरोप में नगला धौकल के रहने वाले प्रवीण कुमार उर्फ गोलू की जमानत स्वीकार कर ली गई है। जिला जज ने पीड़िता के बयान के विरोधाभास पर रिहाई के आदेश दे दिए हैं। वादी ने बरहन थाने में तहरीर देकर आरोप लगाया था कि 30 अप्रैल 2024 को दोपहर दो बजे आरोपी उसकी पुत्री को बहला फुसला कर ले गया। इस मामले में पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया था। इसके बाद लड़की स्वयं थाने पहुंच गई। किशोरी ने पुलिस को बताया कि माता-पिता के परेशान करने पर वह मथुरा मंदिर में रह रही थी। उसको कोई भी व्यक्ति बहला फुसला कर नहीं ले गया था। उसके साथ कोई गलत काम नहीं हुआ। मजिस्ट्रेट के सामने भी लड़की ने अपनी मर्जी से आरोपी के साथ जाने का बयान दिया था। जिला जज ने पीड़ित के बयान में विरोधाभास होने और आरोपी के अधिवक्ता अखिलेश कुमार यादव के तर्क पर जमानत स्वीकार कर रिहाई के आदेश दिए हैं। Umesh Sharma, Sea News, Agra.
Agra के सर्वाधिक लोकप्रिय चैनल SEA NEWS के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।